Hello दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल exam ninety one पे। आ, दोस्तों देखिए, आप लोगों के लिए मैं एक जानकारी दे देता हूं। जो यूपी पुलिस का जो बैच मैं मैथ का स्टार्ट करने वाला था उसके लिए सारे इक्विपमेंट लग चुके हैं और सारी व्यवस्थाएं हो चुकी हैं। तो अब आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा कि मैथ की क्लास आप लोग कब से स्टार्ट करना चाहते हैं। मंडे से, वैसे मैं तो मंडे से स्टार्ट करना चाहता हूँ, अगर आप लोग चाल उससे पहले करना चाहते हैं तो आप लोग मुझे बता दीजिए, फिर मैं उसके लिए एक पोल डाल दूँ कि आप लोग किस टाइम से सूटेबल रहेगा। अगर हम लोग उस टाइम से देख लेते हैं तो चालू कर देंगे। तो दोस्तों ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि सारे इक्विपमेंट्स मैंने जो भी चीज़ें मंगाई हुई थी, जो ऑर्डर किया हुआ था, जितनी भी व्यवस्थाएं करनी थी सारी कर ली हैं। अब बस मुझे कुछ नहीं करना है, अब सीधे सीधे मुझे लाइव आना है। तो अब ये आपके ऊपर बनता है, आप लोग इसको कैसे क्या चालू करना चाहते हो। तो दोस्तों अब हम लोग जो है इसको स्टार्ट करेंगे और आप लोग बता दीजिएगा कि मंडे से स्टार्ट करना है या किसी और दिन से। तो मैथ की क्लास अब मैं स्टार्ट कर सकता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। मैथ और रीजनिंग आप जो भी पढ़ना चाहेंगे अब मैं हर हालत में पढ़ा दूंगा, क्योंकि बोर्ड वगैरह सारी चीज़ें लग चुकी हैं। तो अब किसी भी चीज़ में, क्योंकि अब हर चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन कर किया जा सकता है, बताया जा सकता है, तो अब कोई प्रॉब्लम नहीं होनी है। चलिए, तो आज की हम लोग जो है हिंदी की क्लास स्टार्ट करते हैं। ये छब्बीस छब्बीस दस दो हज़ार अठारह को पेपर हुआ था, ये फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। इसमें आज हिंदी हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। हिंदी में देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या लिखा है, अनु उपसर्ग से बना शब्द कौन सा है। तो उपसर्ग क्या होता है, उपसर्ग हमेशा शब्द के पहले लगता है और ये शब्द के पहले लग के शब्द के जो है शब्द एक कह सकते हैं कि उसके अर्थ को बदल देता है। तो यहाँ पे लगा है अनु बताना है। तो देखो अब शब्द बन, जो उससे शब्द से बना, और देखिए ये उपसर्ग जो होते हैं हमेशा लगते हैं किसी शब्द के पहले। ऐसा नहीं है किसी में भी अनु लिखा हुआ है तो अनु का मतलब ये हो गया कि वो उसका उपसर्ग हो गया, नहीं, ऐसे उपसर्ग नहीं बनता है। उपसर्ग किसी दूसरे शब्द में लगेगा तभी वो उसके साथ जुड़ेगा, वरना नहीं जुड़ेगा। तो जैसे यहाँ पे लिखा है पहला अनुचर लिखा है अनुपमा। अब अनुपमा में कुछ भी टूटेगा ही नहीं, अंतर तो इसमें अनु है ही नहीं। अनु उत्तर, अनुत्तर लिखा है तो अनु उत्तर होगा, तो यहाँ पे ये भी नहीं बनेगा, ठीक। तो बनेगा कौन सा, पहला अनुचर, तो ये बन जाएगा आपका। चलिए फिर हम लोग जो है सेकंड पेज पे चलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए क्या लिखा है, भुलक्कड़ शब्द में प्रत्यय, प्रत्यय का प्रयोग हमेशा बाद में होता है, शब्द के अंत में लगता है। तो अक्कड़, तो यहाँ पे भूल, भूल शब्द होता है क्योंकि भूल हो जाता है और उसमें क्या लग जाता है अक्कड़, तो भुलक्कड़ हो जाएगा और ये तीसरा शब्द आपका आंसर सही हो जाएगा। चलिए सोलह नंबर देखिए, सोलह नंबर में लिखा हुआ गीतांजलि का सही संधि विच्छेद लिखना है। तो गीतांजलि का जो सही संधि विच्छेद हो जाएगा तो वो हो जाएगा गीत प्लस अंजलि। क्या हो जाएगा, गीत प्लस अंजलि, तो यहाँ पे ये आंसर सही हो जाएगा। फिर देखिए एक सौ सत्रह नंबर देखिए, एक सौ सत्रह नंबर में क्या लिखा हुआ, सभी मिलकर स्कूल जाता है। तो ये बात आप खुद सोचिए, क्या सभी मिलकर स्कूल जाता है? जाता है तो अकेले के लिए आता है, एक वचन के लिए आता है, तो यहाँ पे जाता है तो नहीं हो सकता। क्या हो जाएगा, सभी मिलकर स्कूल जाते हैं, तो जाते हैं गए ये हटा दीजिए, सभी मिलकर स्कूल जाते हैं। सभी मिलकर इस सा, साथ, तो मिलकर हो गया तो साथ का कोई मतलब नहीं है, तो ये भी गलत हो जाएगा। सभी मिलकर स्कूल जाते हैं, ठीक, अच्छा सभी मिलकर स्कूल जाते हैं तो मिलकर स्कूल नहीं, सभी साथ स्कूल जाते हैं, यहाँ पे ये सही हो जाएगा, तो ये तीसरा भी सही नहीं हो सकता।
ठीक, चलिए फिर आगे देखिए, रसोई घर में कौन सा समास है। देखिए दोस्तों मैं आपको इतना बता दूं, ये जो समास, संधियां और ये आपके जो भी प्रत्यय और अव्यय जो भी हैं, ये इतने अच्छे से मैं आपको समझा दूंगा कि इसमें आपसे एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। आप हिंदी में, मैं गारंटी देता हूं कि हिंदी के सैंतीस क्वेश्चन में अगर आप जितना मैं पढ़ाता हूं आप अगर उतना पढ़ के जाते हैं तो आपके तैंतीस चौंतीस क्वेश्चन आपको सही करने से कोई नहीं रोक सकता। ये मेरी जिम्मेदारी है। बस आप लोग जो है रुक जाइए, सही से पढ़िए। मैंने देखिए जो हिंदी की अपने आप पे जो है इसकी जो ऑफलाइन क्लासेज है मैं इवनिंग में पढ़ाता था, मैंने अब इसको मॉर्निंग में भी स्टार्ट कर दिया है। अब मेरा एक बैच जो है आठ से दस भी लग रहा है हर यहीं मेरे हरदोई में ही जहाँ पर मैं पढ़ाता हूँ। अब सुबह एक आठ से दस लगेगा। अभी से मैं कल सोमवार से उस बैच को स्टार्ट कर रहा हूँ। अब सोचिए वो बैच स्टार्ट हो जाएगा तो दिसंबर में आपका पेपर होगा, तब तक तो मैं उनको सारी चीज़ें रटवा दूंगा। तो रसोई घर में कौन सा समास हो जाएगा? तो रसोई घर में हो जाएगा रसोई के लिए घर। किसके लिए? तो रसोई के लिए घर, ठीक है। तो यहाँ पे के शब्द आया है तो के जो जो कारक होते हैं वो किस में आते हैं? तत्पुरुष समास में। यहाँ पे आपका आंसर तत्पई तत्पुरुष समास हो जाएगा। अब यहाँ पे आपके अव्ययीभाव समास लिखा है, इसमें क्या होता है? इसमें पूर्व प्रधान होता है, ठीक है। इसमें देखिए कुछ शब्द आते हैं जैसे छोटा बड़ा भी आता है, या कह सकते हैं सॉरी अनु आता है, प्रति आता है, हर आता है, यथा आता है, भर आता है, ये शब्द जरूर मिलेंगे आपको। जैसे यथाशक्ति, दिगु समास, दिगु में हमेशा क्या होता है? संख्याएं आती हैं, ठीक है। और द्वंद्व समास, द्वंद्व समास में लड़ाई जरूर होगी या और शब्द आता है। जैसे लड़ाई का मतलब एक आपके विपरीत होगा, जैसे माता पिता, तो इसमें ये आपको डैश चिन्ह जरूर मिलेगा, या कह सकते हैं माता और पिता, तो ये शब्द निकलता है। अब यहाँ पे देखिए माता महिला हो गई, पिता पुरुष हो गया, तो इस तरीके से एक जो है कह सकते हैं कि विपरीतार्थक शब्द निकलते हैं यहाँ पे। चलिए फिर उन्नीस नंबर देखिए, उन्नीस नंबर में क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है मैं खाता हूँ कर्मवाच्य रूप होगा। अब इसका कर्मवाच्य रूप बता, बताना है कि देखो जब कर्म करना हो तो क्या हो जाएगा कि मुझसे खाया जाता है। इसमें एक तरीके जो कर्मवाच्य होते हैं, ठीक है, इस इसमें होता इसमें क्या होता है, इसमें कर्म की प्रधानता हो जाती है, जो काम होता है उसी की प्रधानता होती है। तो मुझसे खाया जाता है, ये चौथा ऑप्शन आपका जो लिखा है ये सही हो जाएगा, मुझसे खाया जाता है। फिर एक सौ बीस नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है। एक सौ बीस में लिखा हुआ है कि मैं रोज पढ़ता हूँ, इस वाक्य में क्रिया विशेषण का भेद बताना है। अब देखो क्रिया विशेषण का भेद बताना है तो मैं रोज, अब जो रोज जो हो जाएगा वो कैसा हो जाएगा? अब रोज यहाँ पे दिन के लिए दिखाया जा रहा है। अब रोज भाई रोज का मतलब दिन आ गया। अब दिन क्या होता है? समय होता है, तो उसको हिंदी में क्या कहते हैं? काल कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं? काल। तो यहाँ पे आपको क्या हो जाएगा? कालवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगा। चलिए फिर इक्कीस नंबर देखिए, निम्न में से योजक चिन्ह कौन सा है। अब योजक चिन्ह देखो दोस्तों, यहाँ पे जो योजक चिन्ह होता है वो आपको हमेशा डैश की तरीके से लगाया जाता है। जैसे लिखा था माता और पिता, इसी को योजक चिन्ह बोलते हैं। तो ये जो डैश लगाया जाता है इसी को योजक चिन्ह बोलते हैं। फिर पहला वाला जो ए पे दिया है वो प्रश्नवाचक चिन्ह है, दूसरा वाला जो दिया है वो आश्चर्य चिन्ह कहते हैं या विस्मयादिबोधक कहते हैं उसको, और तीसरा योजक है, और चौथा कौन सा होता है? ये चौथा एक्स, इसको देखिए इंग्लिश में तो खैर दूसरा कुछ कहते हैं, हिंदी में तो मुझे भी नहीं याद आ रहा क्या कहते हैं इसको।
अथवा शायद कहते हैं। चलिए फिर बाईस नंबर देखिए, बाईस नंबर में <coughs> सॉरी बाईस नंबर में क्या लिखा हो, घी के दिए जलाना। अब घी के दिए जलाना मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा कि खुशी मनाना। क्या हो जाएगा? खुशी मनाना, क्योंकि जब राम जो है अयोध्या वापस आए थे चौदह वर्षों के वनवास के बाद में, तब क्या हुआ था, घी के दिए जलाए गए थे। चलिए तेईस नंबर देखिए क्या लिखा है, लोकोक्ति का सामान्य अर्थ क्या होता है। जो लोकोक्ति होती है उसका सामान्य अर्थ देखना है यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो लोक की उक्ति। क्या लोकोक्ति का सामान्य क्या, क्या अर्थ क्या हो जाता है, लोक की उक्ति। जहां पर ज, जब, जब ये भी कह सकते हैं कि जब कोई पूरा कथन किसी प्रसंग विशेष के लिए उद्धत किया जाता है तो उसे लोकोक्ति कहते हैं। जैसे चला अकेले चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, ठीक है, ये एक तरीके की लोकोक्ति है। इसका अर्थ क्या होता है कि एक व्यक्ति करने से कोई कठिन काम पूरा नहीं होता। तो लोकोक्ति की क्या बात होता है, लोक की उक्ति। फिर देखिए एक सौ चौबीस नंबर में क्या है, चमक उठी सन सत्तावन में जो तलवार पुरानी थी, रस का भेद बताइए। अब देखिए तलवार की बात आ रही है तो आप भी सोचिए, तलवार तो लड़ाई झगड़े में आता है, लड़ाई झगड़ा जहाँ पे भी दिखाई दे जाता है उनके शब्दों में, उनके वाक्य में, तब वीर रस हो जाता है। क्या हो जाता है? वीर रस हो जाता है। फिर देखिए चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं। पहले तो आपको पता होना चाहिए कि चौपाई में चरण कितने होते हैं। चौपाई में चार चरण होते हैं, इसीलिए उसको चौपाई कहा गया है, ठीक है। और इसके <clears throat> जो नहीं, चौपाई में तो दो ही चरण होते हैं, एक प्रथम चरण और द्वितीय चरण होता है। और चौपाई जो होती है उसमें दो चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, ठीक है। इन मात्राओं को हम लोग जो है ऐसे और ऐसे करके दर्शाते हैं। एक लघु होता है, एक गुरु होता है। लघु होता है ये आगे वाला जो है ये लघु है और ये पीछे वाला गुरु है। गुरु मतलब बड़ा और लघु मतलब छोटा। जैसे चौपाई कौन सी होती है, बंदो गुरु पद पदम परागा, सुरुचि सुभाष सरस अनुरागा। ये क्या है, ये एक तरीके की चौपाई है, इसमें दो पद हैं, दोनों पद में सोलह सोलह मात्राएं होंगी। अच्छा, मैंने पीछे आंसर लगाया कि नहीं लगाया? नहीं। तो यहाँ पे क्या है, सोलह मात्राएं होती हैं। चलिए अब देखिए यहाँ पे लिखा काली घटा का घमंड घटा। अब देखिए यहाँ पे घटा शब्द दो बार आया है और इसके दोनों बार के शब्द के दो के क्या हो जाएंगे, अर्थ अलग अलग हो जाएंगे। जब भी कभी दो शब्द आए एक ही जैसे और उनके अर्थ अलग अलग हों तब क्या हो जाता है, यमक अलंकार। जैसे कनक कनक ते सौगुनी, मादकता अधिकाय मादकता, और ये वाला जखाए बौराए जग बापाए बौराए, तो इसका मतलब कनक का मतलब एक सोना और एक कनक का मतलब धतूरा। यहाँ पे एक बार घटा का मतलब कम हुआ है और एक बार घटा का मतलब का जो है का, मतलब बहुत काले बादल कह सकते हैं, ठीक है। काली घटा तो काले बादल का घमंड घटा, उसका जो घमंड है वो कम हो गया, तो काली घटा का घमंड घटा।
ठीक है, तो यहाँ पे दो बार घटा शब्द आया है और दोनों के शब्द के अर्थ भी अलग अलग हैं, तो इसलिए यहाँ पे यमक अलंकार हो जाएगा। चलिए, वर्णों के कितने भेद होते हैं? तो देखो वर्ण हमारे पास दो ही तरीके के होते हैं, एक तो होता है स्वर, दूसरा होता है व्यंजन। हाँ, अब इनके अंदर और भी भेद होते हैं, व्यंजन में भी कई तरीके की चीज़ें आ जाती हैं, तो वो भेद हमसे नहीं पूछे गए, हमसे सिर्फ वर्णों के भेद पूछे गए हैं। तो वर्ण सिर्फ और सिर्फ दो तरीके के होते हैं, एक स्वर और एक व्यंजन। चलिए फिर लिखा हुआ है निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है। अब यहाँ पे स्त्रीलिंग बताना है, तो हमने क्या कहा था कि जब भी कभी इस तरीके के शब्द आए तो इनको आप वाक्य में प्रयोग करके देख लीजिए, ये शब्द पता चल जाते हैं। जैसे मालिक, मालिक हमेशा क्या होगा, होता है, होती नहीं, मालिकिन होती है वो, ठीक। कहार, कहार कहारिन कहा जाता है। पाठक, पाठक जो है पाठक पढ़ता है, ठीक है। तो इस तरीके से। अब योगिनी, योगिनी तो हमेशा महिला शब्द होगा, योगी का योगिनी हो जाता है। फिर देखिए पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। अब पुल्लिंग शब्द बताना है। नायिका, नायिका हीरोइन के लिए कहा जाता है, तो हीरोइन का हिंदी शब्द नायिका होता है। लेखिका, वधु और धावक, तो धावक जो होता है वो पुरुष के लिए होता है, धाविका महिला के लिए होता है। चलिए शिक्षक का बहुवचन बताना है। अब शिक्षक का बहुवचन बताना है तो शिक्षिका, शिक्षक गण हो जाएगा, सॉरी शिक्षिकाएं नहीं, शिक्षिकाएं तो महिलाओं के लिए हो जाएगा। शिक्षक का बहुवचन हो जाए क्या हो जाएगा, शिक्षक गण हो जाएगा। जैसे शिक्षक शिक्षकों, तो ये सही शुद्ध नहीं है, आप अपनी लोकल लैंग्वेज में इसको बोल सकते हैं, शिक्षकों ने ऐसा कहा, लेकिन वो नहीं होगा, शिक्षिका नहीं हो सकता है। शिक्षिका जो होगा वो महिलाओं के लिए, शिक्षिकाएं महिलाओं के लिए। और शिक्षक गण, तब इस इस शिक्षक गण में आपके सामने जितने भी शिक्षक होंगे पुरुष महिला सब आ जाएंगे, तो इसके लिए जो है इसका बहुवचन शिक्षक गण हो जाएगा। चलिए फिर देखिए एक सौ इकतीस नंबर लिखा हुआ है कि माँ ने बाजार से कपड़ा खरीदा। अब माँ ने बाजार से कपड़ा खरीदा, तो जो इसमें रेखांकित शब्द है इसका कारण बताइए, मतलब कौन सा कारण है। तो माँ ने क्या किया, कपड़ा खरीदा, तो कपड़ा क्या हो जाएगा यहाँ पे, कर्म हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, क्योंकि कपड़े के लिए ही सब कुछ हुआ है, तो कपड़ा क्या हो जाएगा, कर्म हो जाएगा। चलिए फिर एक सौ बत्तीस नंबर में देखिए, यह मेरी पतंग है, रेखांकित का भेद बताइए। तो यह मेरी पतंग है, इसमें रेखांकित का भेद हो जाएगा, क्योंकि यह शब्द आया है तो यह निश्चय होता है, ये निश्चयवाचक सर्वनाम के लिए प्रयोग किया जाता है, तो ये निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। सर्वनाम के छह प्रकार होते हैं, उन्हीं में से ये एक है निश्चयवाचक। ठीक है, और अनिश्चयवाचक क्या होता है, अनिश्चयवाचक में होता है कोई कुछ, ये अनिश्चयवाचक हो जाते हैं। निजवाचक में क्या हो जाता है, जो खुद के लिए यूज किया जाता है, जो स्वयं के लिए हो जाए। निज मतलब ही स्वयं होता है, जैसे आप, अपने आप, स्वयं, खुद, ठीक, ये सब निजवाचक होते हैं। प्रश्नवाचक कौन, कहाँ, कैसे, कब, ये सब आ जाते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, एक सौ तैंतीस नंबर देखते हैं। एक सौ तैंतीस नंबर में क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है समझदार शब्द विशेषण का कौन सा भेद होगा। अब देखिए जो समझदार है, <clears throat> पहले तो आपको ये पता होना चाहिए <clears throat> कि ये समझदार क्या है। तो समझदार जो है ये एक तरीके का सर्वनामिक विशेषण हो जाएगा, क्योंकि पहले तो आपको ये पता होना चाहिए सर्वनाम क्या होते हैं। सर्वनाम वो शब्द होते हैं जो संज्ञा के स्थान पे प्रयोग किए जाते हैं, ठीक। अब उनमें भी जो क्या होता है, जो उनमें सर्वनाम की जो विशेषताएं बताते हैं उनको सर्वनामिक विशेषण कह देते हैं। तो जैसे संख्यावाचक विशेषण भी होता है, परिणामवाचक विशेषण भी होता है, परिमाणवाचक और गुणवाचक विशेषण भी होता है। अब जैसे इसमें क्या होता है, गुण जिस किस, किसी की गुण दशा के बारे में बताया जाता है, परिमाणवाचक उसमें जो है उसकी वस्तु की निश्चित संख्या का बोध कराया जाता है, और संख्यावाचक में तो उसमें पता ही है आपको कि संख्या का बारे में बताया जाता है। तो यहाँ पे जो समझदार हो जाएगा वो सर्वनामिक विशेषण हो जाएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। एक सौ चौंतीस नंबर देखिए, एक सौ चौंतीस में लिखा हुआ है चर्चा शब्द से बना विशेषण है। तो चर्चा शब्द से बना विशेषण तो चर्चित हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चर्चित। किसी इंसान के लिए यूज किया जाएगा, किसी व्यक्ति के लिए भी यूज किया प्रयोग किया जाएगा तो वहाँ पे चर्चित हो जाएगा, क्योंकि व्यक्ति ही चर्चित हो सकता है। कहने का मतलब जो भी चीज़ व्यक्ति, वस्तु या स्थान कुछ भी होगा वो चर्चित हो सकता है, तो वो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किया गया। तो इसलिए संज्ञा के चेंज करके हमने चर्चा संज्ञा थी, चर्चा को चेंज कर दिया, क्या? चर्चित हो गया। चलिए अब देखिए क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है धातु किस कहते हैं। धातु किसको कहते हैं? तो जो क्रिया होती है उसके मूल रूप को धातु कहा जाता है। जो क्रिया होती है उसके मूल रूप को धातु कहा जाता है। ये सीधे सीधे आपकी भाषा परिभाषा में लिखा था, आप लूसेंट पढ़िए। देखिए आप UPP के लिए आप इतने ज़्यादा क्वेश्चंस के या इतनी बहुत बड़ी बड़ी किताबें मत लीजिए, आप सिर्फ हिंदी की लूसेंट बुक खरीद लीजिए, आप उसको तीन से चार बार पढ़ डालिए, उसके पीछे के सेट पेपर्स लगा डालिए। बाकी मैं आपको यहाँ पे जितने भी सेट पेपर्स कराऊँ प्रीवियस ईयर वाले और जो भी आपके टेस्ट पेपर कराऊँगा, आप अगर उसको करते हैं तो ये मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आप हिंदी में पैंतीस क्वेश्चन आराम से अटेम्प्ट कर लेंगे और सही कर लेंगे। खाली करना और सही करना दोनों में अंतर होता है। चलिए भूतकाल के कितने भेद होते हैं? तो भूतकाल के जो टोटल भेद होते हैं वो छः होते हैं। कौन कौन से होते हैं? सामान्य भूत, आसन्न भूत, पूर्ण भूत, अपूर्ण भूत, संदिग्ध और हेतु हेतु जो मदभूत होता है, हेतु हेतु मदभूत, ये होते हैं। तो इसके छः भेद हो जाते हैं। फिर देखिए तद्भव शब्द बने हैं। जो तद्भव शब्द होते हैं वो संस्कृत के अलावा जितने भी शब्द होते हैं, संस्कृत के अलावा जितने भी शब्द हम लोग लेते हैं अपनी मूल भाषा में यू प्रयोग करने के लिए, उन सबको तद्भव शब्द कहते हैं। तो इनका जो यहाँ पे जो कहा गया है हिंदी के मूल शब्दों से, तो यही आपको लेना पड़ जाएगा। अब हिंदी के मूल शब्दों से अर्थ होता है कि हिंदी में हमारे मूल शब्दों में देशज भी होते हैं, विदेशज भी होते हैं, संकर, ये शब्द शब्द यूज किए जाते हैं। तो तद्भव शब्द कौन होते हैं? जो हिंदी के मूल शब्द होते हैं उन्हीं को तद्भव शब्द कहते हैं। और तत्सम शब्द कौन होते हैं? तत्सम में सा आता है, तो जो सा आता है संस्कृत शब्दों, वो संस्कृत से मिलकर बनता है, तो इसलिए तत्सम में सारे के सारे संस्कृत शब्द लिए जाते हैं। चलिए फिर एक सौ उनतालीस नंबर देखिए, पर्याय शब्दों का कौन सा समूह सही है। अब यहाँ पे पर्याय शब्द यानी कि पर्यायवाची शब्दों में से कौन सा शब्द यहाँ पे समूह है, तो पाठशाला, विद्यालय, स्कूल, ठीक है, समूह सही नहीं है। अच्छा ये तो पहले वही मैं सोचूं तीनों तो सही दे रखे हैं, नारी, महिला, औरत ये भी सही है, पहाड़, पर्वत, पुस्तक, पुस्तक यहाँ से पहाड़ में कैसे हो जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पे आपके सामने यही गलत हो जाएगा, गलत ही उसने पूछा था।
चलिए फिर एक सौ चालीस नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, इनमें से सही विलोम शब्द कौन सा है। तो यहाँ पे विलोम शब्द पूछा गया है कि इनमें से सही विलोम शब्द कौन सा हो जाएगा। तो आदान का प्रदान लिखा है, ये बिल्कुल सही लिखा है। आदान का निदान नहीं होता, आदान का प्रदान नहीं होता, प्रदान का विदान, आदान समाधान कुछ नहीं, आदान का प्रदान होता है। चलिए फिर आगे देखिए एक सौ इकतालीस नंबर, एक सौ इकतालीस में क्या लिखा हुआ है, और शब्द के अनेकार्थी शब्द समूह का चयन करना है। जो और शब्द हैं अनेकार्थी शब्द समूह का चयन करना है। लिखा हुआ अन्य उसका, दूसरा तथा, सब परंतु, परंतु अपना। तो जो और शब्द के अनाकार अनेकार्थी शब्द समूह हैं वो दूसरा तथा, ये दोनों बिल्कुल सही हो जाएंगे। एक सौ बयालीस नंबर, जो काम करना कठिन हो वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। जो काम करना कठिन है वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखना है उसके लिए, तो जो काम करना कठिन हो जाएगा वो दुष्कर हो जाता है, जिसको हम लोग मुश्किल से कर सकें वो दुष्कर हो जाएगा, ठीक है, जिसको करना कठिन हो। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। एक सौ तैंतालीस नंबर लिखा हुआ पक्षी पेड़ों पर अपना बनाते हैं, सही शब्द भरिए। क्या बनाते हैं वो? नीर बनाते हैं। अच्छा, अब इन्होंने यहाँ पे देखिए घोंसला नहीं लिखा है, अब इसको घोंसले को आप लोगों को बताना पड़ेगा कि शब्द क्या होता है। तो नीर लिखा है, नीम लिखा है, नीड़ लिखा है और नींद लिखा है। तो जो नीम और नींद है इसको हटा दीजिए, कोई मतलब नहीं है। जो नीर और नीड है इसमें जो नीड लिखा हुआ है यही इसका अर्थ होता है घोंसला, तो यहाँ पे ये नीड शब्द सही हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ पे हमको पैराग्राफ दिया हुआ है, एक गद्यांश दिया हुआ, उसको पढ़ना है और उसके ऊपर जो क्वेश्चंस होंगे उनका आंसर देना है। लिखा हुआ है को विश्व की कोई भी ऐसी सभ्यता नहीं है जिसने वनों के मूल्यों को ना आंका हो। वन विभिन्न प्रकार के पशु पक्षियों तथा प्रजातियों के लिए एकमात्र आश्रय स्थल थे और आज भी हैं। वनों के निरंतर घटने से इनके संरक्षण की आवश्यकता पड़ती है। आज भी वन संरक्षण की आवश्यकता पहले जैसी ही बनी हुई है। वनों में उगे पेड़ पौधे हमारी ईंधन की समस्या का समाधान करते हैं। इनमें इनसे हमें इमारतें, फर्नीचर आदि बनाने के लिए कई प्रकार की लकड़ियां प्राप्त होती हैं। साथ ही कागज़ बनाने की कच्ची सामग्री भी उपलब्ध होती है, परंतु इन्हें काटने के साथ साथ इनका संरक्षण भी आवश्यक है। पेड़ पौधे वर्षा कराने में सहायक हैं, सहायक बनकर पर्यावरण की रक्षा करते हैं। वहीं इनमें कार्बन डाइऑक्साइड जैसी विषैली गैस को सोखने की क्षमता भी होती है, जिससे हवा में गैसों का संतुलन बना रहता है। ऐसे ऐसा करके वे हमारी पृथ्वी को सुरक्षित रखते हैं। पर्यावरण की सुरक्षा के साथ साथ हमारी सिंचाई और पेयजल की समस्या का समाधान भी वनों के संरक्षण से ही संभव हो सकता है। वनों के कारण ही नदियां अपने भीतर जल के अमृत धारा संजोकर प्रवाहित की करती हो रही है। चलिए अब यहाँ से हमको क्वेश्चन के आंसर देने हैं कि वनों का मूल्य आंकने का अर्थ है, वनों का जो मूल्य है उसको आंकने का अर्थ क्या हो जाएगा। तो उसका जो अर्थ <coughs> सॉरी जो आंकने का जो अर्थ हो जाएगा तो उसका क्या अर्थ हो जाएगा, वनों के महत्व को समझना, यही इसके लिए महत्व सबसे हो जाएगा। वनों के अत्यधिक काटना कोई मतलब नहीं है, वनों को बेचने से क्या ही मतलब हो जाएगा, वन लगाना ये एक बार को हो सकता था, लेकिन इससे यहाँ पे मूल्य आंकने का अर्थ नहीं हो सकता, क्योंकि मूल्य तभी आप उसको आंक पाएंगे जब आप उसके महत्व को समझेंगे। क्योंकि जब आपको पेड़ का पेड़ पौधों का महत्व ही नहीं पता होगा तो आप उसको लगाने से या उसके बारे में बहुत अधिक चर्चाएँ करने से क्या ही फ़ायदा होगा, उसके बारे में पहले पता होना चाहिए।
चलिए एक सौ पैंतालीस नंबर, आश्रय स्थल से अभिप्राय है। आश्रय स्थल से क्या अभिप्राय है? तो देखो आश्रय का मतलब होता है किसी के नीचे खड़े होना या अपने ऊपर एक छत बनाना, ठीक है। तो भोजन का स्थान नहीं हो सकता, घूमने का स्थान नहीं हो सकता, रहने का स्थान बिल्कुल हो सकता है। तो यहाँ पे यही आपका आश्रय का मतलब होता है अपने सर पे छत बनाना या छत होना। एक सौ छियालीस नंबर, एक सौ छियालीस में लिखा हुआ है कि वनों के संरक्षण से अभिप्राय है। तो वनों के संरक्षण से क्या अभिप्राय हो जाएगा कि वनों को काटना, तो भैया संरक्षण कैसे हुआ, ठीक। वनों को फैलाना, ये भी संरक्षण नहीं होता। वनों को साफ करना भी नहीं, वनों को बचाना, किस संरक्षण का मतलब ही होता है बचाव करना। फिर देखिए एक सौ सैंतालीस नंबर लिखा हुआ है वनों वन पर्यावरण की रक्षा किस प्रकार करते हैं? तो जो वन पर्यावरण की रक्षा करते हैं तो वो वर्षा करा कर जो है पर्यावरण की रक्षा कर सकते हैं, या कह सकते हैं वर्षा कराने में सहायता करते हैं या सहायक होते हैं, सहायक बनकर उनकी रक्षा करते हैं। चलिए फिर एक सौ अड़तालीस नंबर देखिए क्या लिखा है, नदियों में जलधारा किसके कारण प्रवाहित हो रही है? तो वो नदियों में जलधारा जो है किसके वजह से प्रवाहित हो रही है दोस्तों? तो वो वनों की वजह से ही प्रवाहित हो रही है। तो आपके पैराग्राफ में साफ साफ लिखा हुआ है। फिर एक सौ उनचास नंबर देखिए, एक सौ उनचास नंबर में क्या लिखा हुआ है कि जयद्रथ वध किसकी रचना है? और देखिए ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि जयद्रथ वध जो है, जयद्रथ वध जो है किसकी रचना है? ये मैथिली शरण गुप्त की जो है रचना है। <clears throat> चलिए एक लास्ट क्वेश्चन हमारा बचा है, ये भी देखते हैं। अतीत के चलचित्र बहुत ही फेमस, बहुत ही चर्चित, बहुत ही पुस्तक है ये। पेपर की हर पेपर में जिसमें भी हिंदी आती है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है। ये पुस्तक आपसे बहुत बार पूछी जा चुकी है कि अतीत की चलचित्र किसकी रचना है, तो ये महादेवी वर्मा की पुस्तक है, ठीक है, ये उन्हीं की रचना है, ये उन्होंने ही लिखी थी। तो दोस्तों देखिए हमारे जो आज के पचास क्वेश्चंस थे ये पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमारे जितने भी प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब आती है इनकी हिंद इसकी मैथ की बारी। तो अब हम लोग इसकी जो मैथ है, अब हम लोग इसके मैथ के ऊपर चर्चा करेंगे और इसकी मैथ लगाएंगे। तो आपको जो है बोर्ड फिट हो चुका है, बोर्ड लग चुका है, इंस्टॉल हो चुका है, साथ ही हमारे जो भी और भी इक्विपमेंट्स है, जो भी चीज़ें लगनी थी वो सब हो चुकी हैं। अब हम लोग मैथ को सॉल्व करेंगे, आपको विस्तारित तरीके से इसको सॉल्व करके दिखाएंगे। तो आप लोग इससे निश्चिंत रहिएगा, आपको कहीं भी कुछ जाने की ज़रूरत नहीं है। मैथ मैं आपको इतने अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा कि आप भी कहेंगे कि सर जी अब बहुत अच्छा है, मैं इसको नहीं भूलूंगा, अब याद रहेगा। तो आप दोस्तों जितने भी नए लोग जुड़ रहे हैं सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपको मैथ जो है ऐसे पढ़ाऊंगा कि आप भूलेंगे नहीं। चलिए दोस्तों आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।